SM infotech के और एक Vyapar billing and accounting software related video में आप सबका स्वागत है। अगर आप लोग बिलिंग करना सीखना चाहते हो वो भी अपने खुद के मोबाइल से, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप लोग कैसे आपके खुद के ही मोबाइल फोन से बिलिंग कर सकते हो। बिल करने के बाद वो बिल को आप लोग कस्टमर को भी कैसे शेयर करोगे वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में मैं बिलिंग करने के लिए जिस सॉफ्टवेयर को यूज करूंगा वो है vyapar billing software. इस सॉफ्टवेयर को आप लोग अपने मोबाइल से या डेस्कटॉप से, लैपटॉप से भी यूज कर सकते हो। हमारे चैनल में ऑलरेडी इसका मोबाइल का एंड डेस्कटॉप का ट्यूटोरियल्स बहुत सारे हैं, जिसका प्लेलिस्ट मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एंड ऊपर आई बटन में इस साइड या इस साइड कोई भी एक साइड होगा मैं दे दूंगा। आप लोग ये वीडियो को वॉच करने के बाद वो वीडियो को देख सकते हो। जिनको vyapar app के बारे में कुछ नहीं पता उनके लिए मैं बता देता हूँ कि व्यापार एक बिलिंग एंड अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है। इसकी मदद से आप लोग आपका बिजनेस का जो सारे हिसाब किताब है वो रख सकते हो। आपके स्टॉक में कितने सारे प्रोडक्ट्स है, स्टॉक्स में डील करते हो या सर्विस में डील करते हो, दोनों ही केस में आपके लिए ये सॉफ्टवेयर बहुत ही काम आएगा। इसमें आप लोग जितने भी सारे परचेस किए हो, मतलब खरीदे हुए हो अपने सप्लायर से, उसको एंट्री करके रख सकते हो। जितने भी सारे माल को बेच चुके हो, मतलब सेल कर चुके हो कस्टमर्स को, उसका भी एंट्री रख सकते हो। किस पार्टी का कितना उधार है वो मेंटेन रख सकते हो। किस पार्टी का उधार कितने दिन तक डिले है वो भी आप लोग इसमें मेंटेन कर सकते हो। तो ये है बहुत ही एक कमाल का सॉफ्टवेयर। मैं आप लोगों को कोई भी फालतू का सॉफ्टवेयर में ये काम नहीं सिखाऊंगा। ऑल्सो अगर आप लोग बात करोगे इसका प्राइसिंग का, लाइसेंस का, अगर आप लोग मोबाइल में यूज करना चाहो तो इसका जो लाइसेंस का प्राइस है वो फ्री रहता है एंड मोबाइल में आप प्रीमियम भी ले सकते हो, लेकिन फ्री में लाइफ टाइम आप लोग मोबाइल में यूज कर पाओगे। कुछ ही गिने चुने रिपोर्ट्स को देखने के लिए आपको प्रीमियम फीचर को परचेस करना पड़ेगा। तो अभी तो हम लोग फ्री का ही देखेंगे, अगर हमें अच्छा लगता है सॉफ्टवेयर तो परचेस करने के बारे में सोचेंगे। अगर आप लोग इसका लाइसेंस को मोबाइल या डेस्कटॉप के लिए या दोनों के लिए ही परचेस करना चाहते हो तो आपके लिए एक गुड न्यूज भी रहेगा इस वीडियो के लास्ट में, ठीक है। तो अभी हम लोग देख लेते हैं हमारा मोबाइल के स्क्रीन में जाके कि ये सॉफ्टवेयर को हम लोग कैसे यूज करेंगे बिलिंग करने के लिए। मैं इस वीडियो में बिलिंग तो सिखाऊंगा, बिलिंग सिखाने के लिए आपको और भी बहुत सारे कुछ सिखाना पड़ेगा, जैसे कि कैसे आप लोग परचेस एंट्री करोगे, मतलब खरीदा हुआ जो बिल है, सप्लायर से जो बिल आपने खरीदा है, सप्लायर से जो प्रोडक्ट आपने परचेस किया है उसको आप लोग कैसे एंट्री करोगे वो भी दिखाऊंगा। कैसे आइटम्स को एंट्री करोगे, कैसे एच एस एन कोड को एंट्री करोगे, किस केस में एच एस एन कोड को एंट्री करना जरूरी है, किस केस में एंट्री करना जरूरी नहीं होता है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और भी बहुत सारे चीज़ मैं आपको बिल बनाना सिखा रहा हूँ, लेकिन उसके साथ साथ अकाउंटिंग के भाषा में मैं आपको सेल्स एंट्री सिखा रहा हूँ। लेकिन सिर्फ सेल्स एंट्री आप सीख नहीं पाओगे। सेल्स एंट्री के लिए आपको आइटम ऐड करना आना चाहिए, परचेस एंट्री करना आना चाहिए और भी बहुत सारे टर्म्स को आना चाहिए। तो मैं आपको मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे ले चलता हूँ एंड आपको सब कुछ दिखाता हूँ। अगर आपको बिलिंग करना सीखने में थोड़ी सी भी इच्छा है तो ये वीडियो को लास्ट तक देखिए।
दोस्तों अब मैं मेरा मोबाइल का स्क्रीन पे आ गया हूँ। अब सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ आप लोग कैसे प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड करोगे। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोग आपका मोबाइल फ़ोन को इंटरनेट से कनेक्ट कर लीजिए।
Then आपने प्ले स्टोर में जाके सर्च कीजिए व्यापार लिख के, vyapar app सबसे पहले आपको दिख जाएगा। इस vyapar app में क्लिक करना है। Then आपको व्यापार इनवॉइस billing app दिखाएगा, इसको आपको इंस्टॉल में क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि हम लोग हर एक ऐप्स को इंस्टॉल करते हैं मोबाइल में, वैसे ही सेम प्रोसेस रहता है इसका। तो थोड़ी ही देर में ये डाउनलोड होकर इंस्टॉल हो जाएगा आपके स्मार्टफोन पे। इंस्टॉल होने के बाद आपको क्या करना है, आप डायरेक्ट यहाँ से भी ओपन कर सकते हो और आप लोग आपका मोबाइल का ऐप्स का जो ड्रॉयर है उससे भी इसको ओपन कर सकते हो। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। पहली बार आप लोग जब इसको ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस शो करेगा। देखिए, मैं आपको बिल बनाना सिखा रहा हूँ। बिल बनाना सिखाने के लिए सबसे पहले ऐप्स को कैसे इंस्टॉल करना है एंड उसका क्या इनिशियल सेटिंग्स रहता है वो भी आपको जानना ज़रूरी है, नहीं तो आपको बाद में जाके बिलिंग करने में दिक्कत आएगा। तो आप लोग ये प्रोसेस भी ध्यान से देखिए, मैं आपको बिलिंग करना भी सिखाऊंगा आगे जाके एंड और भी बहुत सारे कुछ आपको इस वीडियो में सीखने के लिए मिलेगा। तो हमें इसमें क्या क्लिक करना है, हमें सबसे नीचे यूज व्यापार फॉर फ्री इसमें क्लिक कर देना है। तो आप लोग इसमें क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे आपको आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे इनपुट करना है, then get OTP पे क्लिक करना है आपको। देखिए आपके फ़ोन में ओटीपी आएगा एंड ऑटोमेटिक वेरीफाई होगा। अगर नहीं होता है तो आप लोग आपका मैसेज बॉक्स को चेक कर लीजिए एंड वहाँ से ओटीपी को फिल कर लीजिए। अब यहाँ पे अलाउ करने के लिए बोल रहा है, नोटिफिकेशन सेंड करने के लिए, आप इसको अलाउ कर दीजिए। अब आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। इसका लेफ्ट में आपको थ्री लाइंस मिलेगा। इस थ्री लाइंस में आप लोग क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे टैब्स दिखेगा। सबसे पहले आपको पार्टीज दिखता है। पार्टीज है आपका कस्टमर्स। इस कस्टमर्स मतलब आप जिनको माल बेचोगे वो भी रहेगा एंड आपका सप्लायर्स भी रहेगा जिनसे आप लोग माल खरीदोगे। Then उसके नीचे आइटम्स रहेगा। आइटम्स के अंदर आप जो प्रोडक्ट्स को कस्टमर्स को सेल करोगे वो भी रहेगा एंड ऑल्सो जो सर्विस कस्टमर्स को प्रोवाइड करोगे वो भी रहेगा आइटम्स के अंदर। एंड then आपको एक बिजनेस डैशबोर्ड का टैब मिलेगा जहाँ पे आप लोग आपका बिजनेस का एनालिसिस देख पाओगे। Then reports रहेगा बहुत सारे। Then sales tab रहेगा। सेल्स टैब में बहुत सारे कुछ है। सेल्स टैब में आप जो पार्टीज को सेल करोगे प्रोडक्ट या सर्विस वो दिखेगा सेल इनवॉइसेस में। Then payment इन दिखेगा यहाँ पे। सेल रिटर्न है, अगर पेमेंट इन क्या है, अगर आप किसी को सेल करते हो then उससे पेमेंट लेते हो तो पेमेंट इन में एंट्री करना है। Then आपको सेल रिटर्न है कर पाओगे यहाँ पे। Then estimate या कोटेशन दे पाओगे कस्टमर्स को। अगर कस्टमर सेल ऑर्डर देता है तो सेल ऑर्डर भी आप लोग यहाँ पे कर पाओगे। Then उसके नीचे परचेस आएगा। परचेस में आप लोग परचेस बिल्स यहाँ पे एंट्री कर सकते हो। आप अपने सप्लायर से जो माल परचेस कर रहे हो ना, वो यहाँ पे आप लोग बहुत ही आसानी से एंट्री कर सकते हो। आपका सप्लायर का बिल नंबर दे के एंड सारे जो डिटेल्स वो प्रोवाइड करेगा वो सब कुछ दे के, ताकि आगे जाके आपको बिल ढूंढना ना पड़े, यहाँ से ही आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Then अगर आप अपने सप्लायर को पेमेंट देते हो तो पेमेंट आउट भी यहाँ पे एंट्री रख सकते हो।
एंड परचेस रिटर्न अगर करना चाहो तो वो भी कर सकते हो, जिसको हम लोग अकाउंटिंग में डेबिट नोट बोलते हैं। एंड यहाँ पे सेल पे देखिए, सेल रिटर्न को हम लोग क्रेडिट नोट बोलते हैं, ठीक है। एक कंप्लीट अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर आपको बन जाता है। Then आप लोग यहाँ से एक्सपेंस का भी एंट्री मेंटेन कर सकते हो। एंड कैश एंड बैंक का ऑप्शन है, आप लोग यहाँ पे आपका बैंक अकाउंट को ऐड करके उसका बैलेंस भी मेंटेन रख सकते हो। कैश इन हैंड कितना है, चेक्स भी एंट्री रख सकते हो, लोन अकाउंट्स आपके पास अगर होता है वो भी ऐड करके रख सकते हो, ठीक है। एंड देखिए आपका माई ऑनलाइन स्टोर का एक, एक ऑप्शन है, तो इसको भी आप लोग यूज कर सकते हो। अपने व्यापार में जितने सारे प्रोडक्ट्स हैं ना, उसको आप लोग ऑनलाइन भी कर सकते हो इसके मदद से, ठीक है। एंड अप्लाई फॉर लोन भी कर सकते हो। बहुत दिन व्यापार को यूज करने के बाद यहाँ पे लोन ऑफर आपको मिलता है, अदर प्रोडक्ट्स भी है इसका, एंड सेटिंग्स है, बैकअप रिस्टोर, बहुत सारे फीचर्स आपको व्यापार में मिल जाता है। अभी फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्या, अभी फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप लोग एक माल को कैसे परचेस करोगे, परचेस एंट्री, उसके साथ साथ जो माल आप लोग का परचेस करोगे, जो माल आप लोग परचेस करोगे वो माल को आपको आइटम में एंट्री तो करना पड़ेगा ना, नहीं तो किसको परचेस करोगे, then उसको आप लोग कैसे सेल करोगे। सेल करने के लिए सबसे पहले हमें प्रोडक्ट्स को परचेस करना पड़ेगा, है ना। प्रोडक्ट को परचेस करोगे तभी ना आप लोग सेल कर पाओगे। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आप लोग परचेस करोगे। देखिए सबसे पहले इस टाइप की इंटरफेस आता है, तो आप लोग यहाँ पे कस्टमर नेम दे दीजिए, तो मैं यहाँ पे ए बी सी दे दूंगा, then next करूँगा, इनवॉइस अमाउंट ये मैं कुछ भी देता हूँ, तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ कुछ भी, then create first sale invoice कर देता हूँ। देखिए इस पे आप लोग गौर मत कीजिए, ये जस्ट आप लोग कर दीजिएगा पहली बार, नहीं तो आपको व्यापार एक्सेस करने के लिए नहीं देगा। Then इसको क्रॉस कर दीजिए, क्रॉस कर दिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए नीचे डैशबोर्ड का ऑप्शन है, डैशबोर्ड में सेल दिखेगा। आपको क्या करना है, मेनू पे जाना है, सेल्स पे जाना है, जाके सेल इनवॉइसेस पे क्लिक करके ये वाले इनवॉइस को डिलीट कर देना है। इसके लिए इसमें हमें क्लिक करना है, then हमें नीचे लेफ्ट साइड देखिए डिलीट बटन है, इसमें क्लिक कर देना है। Okay, don't show this message मैंने कर दिया, then continue deleting में कर दूंगा, then delete. Okay, तो ये हो गया हमारा काम। अब हमारा काम क्या रहेगा, देखिए आप लोग सबसे पहले नीचे जो मेनू है उसमें क्लिक कर दीजिए, then settings पे जाइए। सेटिंग्स में जाने के बाद जनरल में क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए चेंज व्यापार थीम का एक ऑप्शन है, आप लोग इस थीम में क्लिक करके इसको ट्रेंडिंग थीम में कर लीजिए। इससे आपको बिलिंग एंड अकाउंटिंग करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगा। एंड इस थीम पे ही मैंने मेरे चैनल में जो व्यापार का जीरो टू हीरो प्लेलिस्ट है उसका वीडियो सारे बना के रखे हैं, तो अगर आप लोग वो वीडियोस देख के कुछ सीखना चाहते हो तो पहले आपको इस ट्रेंडिंग थीम में व्यापार को स्विच कर लेना है। अब देखिए दोस्तों, हमने व्यापार तो इंस्टॉल कर लिया है। अब हमें सबसे पहले हमारा शॉप का या कंपनी का एक एंटिटी को क्रिएट करना ज़रूरी है। इसके लिए हम लोग थ्री लाइन्स में क्लिक करेंगे, then my company ऊपर जो लिखा है उसमें क्लिक कर देंगे।
Then देखिए बिजनेस नेम वगैरह, यहाँ पे अगर आपका जीएसटी नंबर रहता है तो जीएसटी डाल दीजिएगा। Then mobile number, email address, business address, pin code, ये सब कुछ आपको फिल कर लेना है। अब आपका डिजिटल सिग्नेचर भी यहाँ से फिल कर सकते हो एंड ऑल्सो आप लोग यहाँ पे अपलोड भी कर सकते हो। अगर आपका कोई भी साइन फोटो है तो उसको आप लोग अपलोड भी करके रख सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बिजनेस नेम दे देता हूँ SM infotech. Then और कुछ मैं फिल नहीं करूँगा, इसको सेव कर दूंगा। आप आपके ज़रूरत के हिसाब से ये सब कुछ फिल कर लेना, then save कर दीजिएगा। तो हमने हमारा जो कंपनी है, हमारा जो शॉप है, दुकान है SM infotech, उसको हमने क्रिएट कर लिया है। अब हमें क्या करना है, हमारे शॉप के लिए गुड्स परचेस करना है, माल परचेस करना है, मतलब प्रोडक्ट्स को परचेस करना है। तो हम लोग नीचे देखिए यहाँ पे ऐड परचेस एक ऑप्शन है, इस ऐड परचेस में क्लिक करेंगे। Then party का नेम देंगे कि किससे हम लोग परचेस करेंगे। मैं फिर से आपको दिखाता हूँ, देखिए हमें परचेस करना है तो नीचे जो लेफ्ट साइड एक ऐड परचेस बटन है, इसमें क्लिक करना है। Then party name यहाँ पे देने के लिए बोल रहा है, हम लोग पार्टी नेम क्या देंगे जिससे हम लोग परचेस करेंगे। तो हम लोग परचेस करेंगे एबीसी प्राइवेट लिमिटेड से। ये देखिए यहाँ पे then दिखा रहा है ऐड न्यू पार्टी क्या है, क्योंकि एबीसी प्राइवेट लिमिटेड हमारा कोई भी पहले से पार्टी नहीं है। अगर ये सेव रहता तो यहाँ पे लिस्ट में शो करता है कि एबीसी प्राइवेट लिमिटेड आपने पहले से ही ऐड करके रखा है। तो मैंने पहले से तो ऐड नहीं करके रखा है, इस वजह से ऐड न्यू पार्टी शो कर रहा है। तो मेरे को क्या करना है, ऐड न्यू पार्टी पे क्लिक कर देना है। Then contact number उनका दे देना है। आप लोग आपका पार्टी का जो कॉन्टैक्ट नंबर रहेगा वही दे दीजिएगा। Then आप देखिए यहाँ पे उसका एड्रेस भी दे दीजिएगा। एड्रेस डालने के बाद सेव पार्टी में सिंपली आपको क्लिक करना है। एंड और एक और चीज़ आप लोग गौर कीजिए, अगर आपका पार्टी का जीएसटी रहता है तो जीएसटी डिटेल्स का यहाँ पे जो आइकॉन है ना, इस जीएसटी डिटेल्स में आपको क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पे रजिस्टर्ड रेगुलर उसका स्टेट चूज कर लेना है। Then आपको जीएसटी नंबर डालना है। ओके, तो मेरा यहाँ पे अनरजिस्टर्ड है तो मैं अनरजिस्टर्ड रखूँगा। तो अगर आप लोग नए नए यूज करते हो, मैं यहाँ पे अनरजिस्टर्ड ही दिखा रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको एडवांस जानना है जीएसटी वाले का कैसे एंट्री करते हैं, उस रिगार्डिंग हमारे चैनल में ऑलरेडी वीडियोज है, जिस प्लेलिस्ट का लिंक मैं ऊपर आई बटन एंड नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग देख सकते हो। तो ये सब कुछ डाटा फिल करने के बाद यहाँ पे सेव पार्टी कर दूंगा। अब हमारा पार्टी यहाँ पे आ गया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें आइटम्स को ऐड करना है। आइटम्स मतलब जिनको हम लोग परचेस करेंगे सप्लायर से आगे सेल करने के लिए, उसको परचेस करना है। तो क्या क्या आइटम को परचेस करना है वो हमें यहाँ पे ऐड करना है ऐड आइटम्स में क्लिक करके। तो ऐड आइटम्स में हम लोग क्लिक कर देंगे। Then मैं यहाँ पे दूंगा माउस परचेस करेंगे एचपी कंपनी का, ठीक है। देखिए फिर से सेम प्रोसेस जैसे कि हमने पार्टी ऐड किया था ना, वहाँ पे पहले से वो पार्टी नहीं था, इस वजह से लिस्ट पे शो नहीं कर रहा था। यहाँ पे देखिए माउस एचपी भी हमारा नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से ये भी यहाँ पे ऐड न्यू आइटम करने के लिए बोल रहा है। बिल्कुल सेम देखिए वहाँ पे पार्टी को ऐड करना पड़ रहा था क्योंकि पार्टी पहले से ऐड नहीं था। सेम प्रकार से यहाँ पे भी आइटम पहले से ऐड नहीं है, इस वजह से ये आइटम को ऐड न्यू आइटम करने के लिए बोल रहा है। तो हमें क्या करना है, अब इस केस में ऐड न्यू आइटम पे क्लिक करना है। देन आइटम कोड आप लोग डाल सकते हो, आइटम कैटेगरी किस कैटेगरी का रहेगा, आप लोग यहाँ पे न्यू कैटेगरी भी कर सकते हो, माउस को माउस कैटेगरी पे रख सकते हो, ठीक है। तो मेन मेन जो चीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ। देन देखिए उसके नीचे एच एस एन कोड है। एच एस एन कोड क्या होता है, एच एस एन कोड जो लोग जी एस टी नंबर जिसके पास है उसको ये ज़रूरत होता है। अगर आपके पास जी एस टी नंबर नहीं है तो ये डालने का ज़रूरत नहीं है। तो मैं यहाँ पे मान लेता हूँ कि आपके पास जी एस टी नंबर नहीं है। अगर आपके पास जी एस टी नंबर है तो एच एस एन कैसे फिलअप करना है यहाँ पे, वो भी हमने सिखा के रखा है हमारे चैनल में दूसरे वीडियोज में। तो वो वीडियो को देखने के लिए आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन में दिए गए Vyapar Zero to Hero का जो प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट में चेकआउट करना है, उस प्लेलिस्ट में आपको ढूंढना है, आपको मिल जाएगा वो वाले वीडियो। मोबाइल में ही मैंने दिखा के रखा है, तो वो वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा। देन देखिए यहाँ पे हमें सबसे पहले आइटम नेम देना है और यहाँ पे कुछ नहीं करना है। देन हमें परचेस प्राइस, किस प्राइस में हमने परचेस किया है वो देना है। यहाँ पे डेढ़ सौ रुपया में हमने परचेस किया है। एंड सेल कितने में करना है वो देना है। मैं दो सौ दे देता हूँ सेल प्राइस, परचेस प्राइस दे दिया डेढ़ सौ, तो हमारा फिफ्टी रुपीज़ का मार्जिन रहेगा। देन मैं यहाँ पे सेव कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पे क्वांटिटी देना है, कितने पीस मैंने परचेस किया, मैं पाँच पीस दे देता हूँ। देन सेव. तो देखिए एबीसी प्राइवेट लिमिटेड से हमने क्या एक माउस परचेस किया है एचपी का, एक नहीं सॉरी फाइव माउस परचेस किया है एक। अच्छा एक आइटम है माउस, और भी हम लोग इस प्रकार से ऐड आइटम्स करके नीचे देखिए ऐड आइटम्स करके और भी दूसरे आइटम्स को ऐड कर सकते हैं जिनको हम लोग परचेस करेंगे। तो ऐड आइटम्स करके मैं यहाँ पे दूसरे आइटम परचेस कर लेता हूँ। जब मैं माउस देता हूँ तो माउस एचपी वायर्ड पहले से है वो शो कर रहा है, देख सकते हो आप लोग। ऐड आइटम यहाँ पे नहीं करना रहेगा क्योंकि हमारा एचपी माउस पहले से एंटर्ड है। तो मैं यहाँ पे कीबोर्ड कर दूंगा, या तो फिर देखिए मैं माउस ही एक और एक ऐड करता हूँ। माउस एचपी का है हमारे पास, मैं डेल का करता हूँ, डेल वायर्ड। आप लोग एक चीज़ गौर कीजिए, माउस एचपी है, जब मैं डेल लिख रहा हूँ तो डेल वाले कोई माउस नहीं है, तो यहाँ पे इस वजह से क्या हो रहा है, इसको सेव करना पड़ेगा हमें। तो इसको भी ऐड न्यू आइटम करके सेम प्रकार से हमें क्या करना है, इसमें परचेस प्राइस दे देना है। इसका प्राइस मैं ढाई सौ दे देता हूँ एंड सेल प्राइस मैं तीन सौ दे देता हूँ। देन इसको सेव कर दूंगा। अब कितने क्वांटिटी मैंने परचेस किया है उनसे मैं तीन पीस परचेस किया, देन इसमें सेव कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पे शो कर रहा है एचपी का माउस पाँच पीस परचेस किया है एंड डेल का माउस हमने तीन पीस परचेस किया है। इस प्रकार से आप लोग जितने भी सारे आइटम्स को परचेस करोगे ऐसे नीचे नीचे करके दे सकते हो। अब आता है पेमेंट करने का बारी, पेमेंट करना है हमें। तो हमारा टोटल बिल अमाउंट क्या हो रहा है दोस्तों, हमारा टोटल बिल अमाउंट हो रहा है यहाँ पे डेढ़ हजार रुपया।
तो अगर फुल आप लोग पेड करते हो, मतलब जितने का बिल बना है पूरा ही पेमेंट कर देते हो, तो यहाँ पे पेड जो ऑप्शन है इसके लेफ्ट में एक देखिए बॉक्स है, इसको चेक कर देना है, तो फुल अमाउंट पेड हो जाएगा, बैलेंस ड्यू जीरो हो जाएगा। अगर आप लोग फुल नहीं पे करते हो, कुछ पेड करते हो, तो मैं मान लेता हूँ आपने हज़ार रुपया पेमेंट किया है तो हज़ार दे देता हूँ, तो पाँच सौ ड्यू रहेगा। समझ रहे हो आप लोग। Then हमें क्या करना है, यहाँ पे नीचे सेव कर देना है। इससे ऊपर देखिए ऐड नोट भी कर सकते हो, कुछ याद रखने के लिए कुछ बातें लिख सकते हो, यहाँ पे कुछ लव लेटर्स आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो अपने सप्लायर के लिए। Then आप लोग सेव कर दीजिएगा। मैं मजाक कर रहा था। तो यहाँ पे यूजफुल डॉक्यूमेंट्री आप लोग लिख सकते हो, यूजफुल कोई भी बात लिख सकते हो, ठीक है। Then आप लोग सेव कर दीजिएगा, तो आपका परचेस एंट्री हो जाएगा। आप ट्रांजैक्शंस में जाके देख सकते हो परचेस किया आपने एबीसी प्राइवेट लिमिटेड से। इसके अलावा भी थ्री लाइन्स में क्लिक करके, यहाँ पे परचेस में क्लिक करके, परचेस बिल्स में क्लिक करके आप लोग वो भी देख सकते हो। ओके, तो हमने आइटम्स को परचेस कर लिया है, अब हमें सेल करना है, ठीक है। सेल करेंगे। सेल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ऐड सेल पे क्लिक कर देंगे। ऐड सेल पे क्लिक करने के बाद कस्टमर का नेम देंगे। देखिए पहले जो हमने दो कस्टमर्स एंट्री करके रखा था, एबीसी का है एंड एबीसी प्राइवेट लिमिटेड का है के, वो भी यहाँ पे शो कर रहा है। तो एबीसी प्राइवेट लिमिटेड तो हो गया हमारा एक सप्लायर। तो हमने कुछ, हमें कुछ नए पार्टीज को सेल करना है जो कि हमारे शॉप में अभी नए नए आए हैं। मान लेते हैं पार्टी वन है, सॉरी मैं पार्टी नहीं कस्टमर देता हूँ, कस्टमर वन है। कस्टमर वन को, ये कस्टमर वन हो सकता है आपका राम हो सकता है, शाम हो सकता है, कोई भी हो सकता है। मैं मेरा जो कस्टमर शॉप में आया है उसका नाम है कस्टमर वन, तो उसको मैं ऐड कर लूंगा, वो हमारे शॉप में नए नए आए हैं, तो कस्टमर वन दे दूंगा। Then add new party में मैं क्लिक करूंगा। ओके, then अगर उसके जीएसटी नंबर रहता है तो दूंगा, then उसका कॉन्टैक्ट नंबर मैं यहाँ पे दे दूंगा। Then मैं यहाँ पे उसका बिलिंग एड्रेस फिल कर लूंगा, then save party कर दूंगा। ओके, बहुत ही सिंपल है। Then हमें जैसे ही परचेस बिल में इंटरफेस शो कर रहा था ना कि पार्टी के नीचे हमें ऐड आइटम्स करना है, जो जो आइटम जो जो प्रोडक्ट्स हम उसको बेचेंगे वो ऐड करना है। तो इसके लिए ऐड आइटम्स में क्लिक करके मैं यहाँ पे देखिए दो आइटम्स ऑलरेडी शो कर रहा है। अगर आपके पास ज़्यादा आइटम्स रहता है, दो से ज़्यादा सौ, दो सौ, तीन सौ रहता है, तो आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है उसको, ठीक है। मैं माउस एचपी को सर्च कर लेता हूँ, then इसमें क्लिक करता हूँ। देखिए ऑटोमेटिक रेट इसका आ गया है दो सौ रुपया। क्वांटिटी कितने पीस वो लेगा, मैं एक पीस बेचूंगा, एक पीस लेगा मेरा कस्टमर, तो एक पीस दे दूंगा। Then नीचे सेव करूंगा। अब आते हैं उसका बिल, वो देखिए माउस एचपी एक लिया है। तो अगर वो और भी आइटम्स लेना चाहते हैं, ऐड आइटम्स करके मैं दूसरे आइटम्स भी ऐड कर दूंगा। मैं मान लेता हूँ वो डेल का माउस भी लेना चाहते हैं एक पीस, मैं एक पीस डेल दे दूंगा। Then देखिए रेट ऑटोमेटिकली आ गया है, सेव करूंगा। देखिए दो आइटम्स हो गया है। अब नीचे टोटल बिल बन रहा है पाँच सौ रुपया, तो मैं उनसे पूरा रुपया ही लूंगा, पाँच सौ रुपया यहाँ पे पाँच सौ डाल दूंगा। आपको भी मैं बोलूंगा कि कस्टमर्स को क्रेडिट मत दीजिए, उधार मत दीजिए, पूरा पेमेंट ही ले लिया कीजिए, आपका बिजनेस का भला होगा। तो पाँच सौ रुपया मैंने ले लिया। Then क्या करूंगा, यहाँ पे ऐड नोट कर सकता हूँ, अगर कस्टमर्स का कोई लव लेटर हमें लिखना है उनको।
कस्टमर्स का कोई बैड रिपोर्ट है तो ये मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, या कोई भी चीज़ ऐड कर, कोई भी चीज़ मैं चाहता हूँ इस बिल के रिगार्डिंग याद रखना तो यहाँ पे नोट पे मैं ऐड कर सकता हूँ। ठीक है, then save में क्लिक कर दूंगा। देखिए मेरा सेल इनवॉइस बन के तैयार हो चुका है। ये जो इंटरफेस आप देख रहे हो ना, इसको आप लोग कस्टमाइज कर सकते हो। बहुत सारे बिलिंग इंटरफेसेस है, आप लोग इस एरो में क्लिक क्लिक करके बहुत सारे बिलिंग इंटरफेस, बहुत सारे कलर्स को आप लोग यहाँ पे चेंज वगैरह कर सकते हो। आप खुद से एक्सप्लोर कीजिए। अगर एक्सप्लोर नहीं कर पाते हो खुद से तो एक काम कीजिए, हमारा वही प्लेलिस्ट है Vyapar Zero to Hero, उसको चेक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में जिसका लिंक दिया हुआ है। ठीक है, तो मैं सेव एंड क्लोज कर देता हूँ। लेफ्ट साइड नीचे जो बटन है उसमें क्लिक करके गेट प्रीमियम करने के लिए बोल रहा है, तो गेट प्रीमियम आप लोग बाद में लीजिएगा, पहले इसको सीख लीजिए। अगर आप लोग प्रीमियम लेना चाहते हो, प्रीमियम में कुछ रिपोर्ट्स वगैरह एक्स्ट्रा आपको देखने के लिए मिल जाता है, कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाता है जो कि बहुत ही काम का रहता है। वो प्रीमियम आप लोग कैसे परचेस करोगे इस वीडियो के लास्ट में बताया हुआ है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। मैं इसको क्रॉस करके ऊपर क्रॉस कर देता हूँ। ठीक है, तो हमने परचेस एंट्री सीख लिया है, आइटम्स एंट्री सीख लिया है, कस्टमर्स को ऐड करना सीख लिया है एंड ऑल्सो सेल करना भी सीख लिया है। अगर आपको कुछ क्वेरी है तो आप लोग कमेंट कीजिए, मैं डेफिनेटली आपका कमेंट का रिप्लाई करूंगा, आपका हेल्प करने का पूरा कोशिश करूंगा। तो आप लोग अब थ्री लाइन्स में क्लिक करके यहाँ पे बिजनेस डैशबोर्ड पे देख सकते हो सारे रिपोर्ट्स वगैरह, एंड यहाँ पे रिपोर्ट्स में भी जाके चेक कर सकते हो। रिपोर्ट्स कहाँ गया आपका, यहाँ पे रिपोर्ट्स में बहुत सारे रिपोर्ट्स है, वो भी आप लोग चेक कर सकते हो। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में इतना ही।
उम्मीद करूंगा इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग बिल बनाना सीख गए होंगे। अब मैं आपको बताता हूं एक गुड न्यूज, जिस गुड न्यूज मैंने वीडियो के पहले बताया हुआ था। अगर आप लोग व्यापार का प्रीमियम लाइसेंस को परचेस करना चाहते हो तो आप लोग हमारा जो रेफरल कोड है one Z D nine K Y, इस रेफरल कोड को देके परचेस कर सकते हो। हमारे रेफरल कोड देके परचेस करने से आपका क्या फायदा होगा, अगर आप लोग एक साल का लाइसेंस परचेस करते हो डेस्कटॉप का तो एक मंथ का एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल जाएगा। जिस जगह पे आप लोग अगर व्यापार से डायरेक्ट परचेस करते थे तो एक साल का लाइसेंस को परचेस करने के लिए आपको कितने महीने मिलेगा, आपको बारह महीने ही मिलेगा। लेकिन हमारे रेफरल कोड को देखिए अगर आप लोग परचेस करते हो तो आपको तेरह महीना मिलेगा। एंड अगर थ्री इयर्स के लिए परचेस करना चाहते हो लाइसेंस को तो थ्री मंथ्स का एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको मिल जाता है वहाँ पर। अगर आपको प्राइस में डिस्काउंट लेना है तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको शेयर कर दूंगा, मुझसे बात करके आप लोग एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी लाइसेंस के ऊपर ले सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने रिलेटिव्स में शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, जो लोग व्यापार करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, उनको शेयर कीजिए। अगर आपको व्यापार का और भी ट्यूटोरियल्स देखना है तो हमारे चैनल में ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट है Vyapar Zero to Hero, वो वाले प्लेलिस्ट को आप लोग चेक कर लीजिए। उस प्लेलिस्ट में आपको व्यापार से जुड़ी हुई ढेर सारे वीडियोज मिल जाएगा। उस प्लेलिस्ट को कंप्लीटली वॉच करने के बाद आप लोग बिलिंग एंड अकाउंटिंग करने में मास्टर कर लोगे। बाकी इस ऐप का किस फीचर आपको अच्छा लगे कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऐसे ही सपोर्ट करने के लिए thank you.